Friends, Welcome to MyTube Channel Friends, DDA Diwali Special Housing Scheme 2023 के Dwaraka Sector 14 के EWS Flats के 50% Flats को Hold करने के लिए Dwaraka Sector 14 के MIG और LIG Alloties ने दिल्ली High Court में Case कर दिया है DDA के Against में ताकि 50% EWS Flats को Hold कर दिया जाए मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में इस Case की डिटेल भी बताई थी लेकिन आज की डेट में अब तक कोई भी legal document या कोई legal stay order ना दिख पाने के कारण यानि कि दिल्ली High Court की website पे कोई legal order दिखाई नहीं दे रहा है उसको upload नहीं किया गया है जिसके कारण आज की डेट में भी EWS के अलोटीस को possession दिया गया है अब देख सकते हैं या possession slip आज यानि 20 माई 2024 को generate हुई है यानि कि आज की डेट में भी द्वारका सेक्टर 14 के EWS flats का possession दिया गया है जैसा कि मैं आपको बताया था इस case की next hearing 28th October को है friends जैसा कि sources से पता चल पा रहा है कि court का order मिलते ही जो allotment किया जा रहा है इस समय EWS category के जो alloties हैं उनका allotment बंद कर दिया जाएगा उनको यानि physical possession देना बंद कर दिया जाएगा sources से आज की डेट पर ये भी बताया चला है कि जिन लोगों का possession letter अब तक नहीं आया है sources के तुरू है friends एक चीज और पता चली है कि जो 50% flats यहां पर hold की बात चल रही है तो वहां पर 50% flats hold नहीं होंगे 35% flats hold किये जाएंगे क्योंकि यहां पर MIG की संक्या है 316 316 MIG वाले हैं और total EWS flats हैं लगभग 1008 के आसपास तो 50% flats तो 500 flats होगे यहां पर LIG जो है एक lower income group है उनके लिए flats hold नहीं किये जाएंगे जैसा कि जो notification है 2013 यह 14 का notification जो मैं आपको पहले आपको दिखाया था उसके according जो है lower income group है LIG है और LIG जो है अपने servant के लिए थोड़ी EWS flat लेगा वो भी market price पे 27-80 lakh का वो अपना flat ले रहा है उसके बाद market price पे अपने servant के लिए EWS flat लेगा वो भी 50 lakh का तो उनके लिए hold नहीं किये जाएंगे जो hold किये जाएंगे यदि किये जाते हैं तो वह किये जाएंगे MIG के लिए और MIG है total EWS का लगबख 35% तो यदि hold भी किये जाते हैं तो 35% flats ही hold किये जाएंगे लेकिन वो भी तब hold किये जाएंगे तब court का stay order आएगा यह code का फैसला आता है friends यहाँ पर मैंने आपको जो भी जानकारिया दी वह 100% reliable source के थूर नहीं है तो इसलिए हम इनको शायद की category में रखेंगे शायद की category में रखेंगे और जब तक court का order नहीं आयाता है stay order या फिर जो भी legal document सामने नहीं आता तब तक इसको शायद की category में ही रखना ठीक होगा क्योंकि शायद 35% flats को hold किया जाए शायद possession slip आगे से ना दी जाए शायद possession letter ना दिया जाए इसलिए इन सभी बातों को हम शायद की category में रखेंगे जब तक की court का कोई order हमें सामने नहीं मिलता ठीक है friends तो जो भी update मिल पारी थी वह मैंने आपके साथ share कर दी फिलाले चोटी सी information थी आई हो अपको पसंद आई होगी धन्यवाद नमाश्क्राइब